और दो ही महने इसको इस्तिमाल करने से आप देख पाएंगे कि आपका टेस्टोस्टोस्टोन हर्मोन का लेवल काफी हद तक बढ़ चुका है नमस्कार दोस्तो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों से टेस्टोस्टोन हर्मोन की लेवल को बढ़ाने के लिए एक होमेपतिक कॉम्बिनेशन मैं आप लोगों बताऊंगा जो कि 5 होमेपतिक मेडिसिन्स की मदद से बनाई जाएगी इस कॉम्बिनेशन को अगर आप सही तरीके से जैसे मैं आपको बताता हूँ अगर आप इसको 2 मेहना इस्तेमाल कर लेंगे तो आपका टेस्टोस्टोन हर्मोन का लेवल काफी हद तक बढ़ जाएगा दोस्तों टेस्टोस्टोन हर्मोन क्या होता है इसका इंपोर्टेंस क्या है लाइफ में अगर इसका लेवल कम हो जाता है तो क्या impact गिरता है किसी पूरुस का अंदर तो इन तमाम बातों का उपर हमने एक separate वीडियो अल्रेडी बना रखा अगर आपको ये बाते जानना है तो आप वो वीडियो को देख सकते है लेकिन आज इस वीडियो में हम लोग सिर्फ ये जानने वाले है कि टेस्ट्रोस्ट्रोन हॉर्मोन का लेवल को बढ़ाने के लिए हमिपतिक formula क्या है कौन-कौन सी medicines की मदद से हम लोग टेस्ट्रोस्ट्रोन हॉर्मोन की जो combination उसको बना सकते है और उसको इस्तिमाल करके कैसे हम अपना टेस्ट्रोस्ट्रोन हॉर्मोन का level को बढ़ा सकते है और वो भी दो महिने की अंदर सिर्भी दोस्तों मैं आगे बढ़ने से पहले एक दो line बोलना चाहूंगा कि testosterone hormone का क्या importance है दोस्तो testosterone hormone वो hormone है ये basically पूरुषों के अंदर काम करती है ये hormone एक पूरुष को पूरुष बनाने के लिए साहिक role play करता है इसी hormone का कारण से एक male का primary and secondary character develop होता है उसका link में विकास होना सुरू होता है उसका endocose का size बढ़ना सुरू होता है उसको यहान इच्छा होना सुरू होता है तो ये तमाम चीजे तभी होता है जब testosterone hormone हमारा सरीड में बनना सुरू होता है एक बच्चे का अंदर testosterone hormone का level आइस्ता इस्ता 12 साल के बाद जब बढ़ना सुरू होता है तभी ये चीजे हो पाता है तो दोस्तो मैं आपको एक line में ये समझा दिया कि ये hormone कितना important है और क्या important role play करती है एक पूरूस की life में testosterone hormone की level को जानने के लिए हम लोग एक blood test कराते है blood test से हम लोग ये पता कर सकते है कि आपका अंदर testosterone hormone का level कम है या नहीं और यदि आपका उमर 20 से 45 वर्स का भीतर है और आपका testosterone hormone का रिपोर्ट आया है वो अगर 400 nanogram पर decilator से नीचे है तो वहाँ पर बेसक आपको testosterone deficiency है और उसके लिए आपको अपना इलाज स्टार्ट करना चाहिए या आपको हमारा ये combination जो हम आपको बताएंगे वीडियो में इसको आपको स्टार्ट करना चाहिए दोस्तो आप मैं आपको ज्यादा time waste ना करते हुए सीधा मुद्धे पर आता हूँ कि इस combination को बनाने के लिए आपको कौन कौन सी medicine आपको ले के आना है दोस्तो इस formula को बनाने के लिए आपको 5 हमिपतिक medicine ले के आना है मार्केट से दोस्तो मैं medicines का नाम बोल देता हूँ और side में लिग भी देता हूँ आप note down कर लीजे तो इस combination को बनाने के लिए जो medicines आपको ले के आना है उसका नाम कुछ इस प्रकार है डामियाना 6H ट्रेबुलस टेश्टस 6H आर्निका 6H जिंसिंग 6H और कोनियम मैकुलेटम 6H ये 5 medicine आपको 6H potency में लेके आना है और 10-10 ml की डॉक्टर रेखबेग की लेके आना है और जब आप medicine पर्चेस करने के लिए जाएगा तो सौपकीपर को आप कहिएगा कि मुझे एक 50 या 100 ml का खाली container दे दीजे और उस container में आप ये 5 हो के 5 हो medicine पूरी की पूरी आप डाल दीजे और उस bottle को अच्छी तरह से आप सेख करके हिला के उसको आप रख दीजे तो ये आपका बन गया testosterone hormone का हमोपतिक combination और इस combination को आपको कुछ इस प्रकार से इस्तमाल करना है इसका पांच-पांच भूंद आपको सुभे दोफे और श्याम दिन में तीन टाइम आपको इस्तमाल करना पड़ेगा पांच-पांच भूंद दोचमबच पानी के साथ मिलाकर आपको पिना पड़ेगा खाली प्रेट आपको लेना है हर दिल लेना है एव्री ड़े आपको लेना है और दो ही मैंना इसको इस्तमाल करने से आप देख पाएंगे कि आपका testosterone hormone का level काफी हद तक बढ़ चुका है और आपको अंदर से feel भी होगा कि आपका testosterone hormone का level बढ़ रहा है वो आपका body खुद realize करेगी आप feel कर पाएंगे कि आपका अंदर जो problems हो रहा था low testosterone के कारण से वो problem में काफी हद तक कमी आ चुका है यह combination मैंने बहुत patient का उपर आजमाए है बहुत patient का उपर हमने आजमा के देख लिया है clinically proven है इसका result बहुत अच्छा मिलता है लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों से एक बात यह जरूर कहना चाहूंगा कि जो formula में आप लोगों को बताता हूं जो combination में आप लोगों को बताता हूं यह मेरे जैसे कोई और डॉक्टर है जो यूटूब में आप लोगों को formula बताता है combination बताता है अपने experience के according और उस formula को इस्तेमाल करने के बावजुद भी अगर आपको कोई फायदा नहीं हो अगर आपको कॉई इंप्रॉ impression k SIyah भी इंप्रॉटमेंटब में बहुत कम हो रहा हो तो इसका अर्थ आप यह ना निकाले पर्फाहती बेकार है हम्यथा खाम नहीं करता है अगर आपको kalian से कोई फायदा नहीं होता है तो इसका अर्थ आप यह निकाल सकते हैं कि आपका problem की जो गहराई है जो root cause है वो काफी गहराई तक पहुँच गया है और इसके लिए आपको कहीं और नहीं जाना है होमेपाथी treatment ही करना है लेकिन होमेपाथी में होमेपाथी की constitutional treatment आपको करना पड़ेगा अब होमेपाथी की constitutional treatment कोई भी डॉक्टर अपनी वीडियो में इस तरह बता नहीं सकता है बता के नहीं किया सकता है क्योंकि बहुत ही vast subject है constitutional treatment तो इसके लिए कोई भी medicine का selection हो सकता है आपके case के according आपके symptoms के according तो constitutional treatment के लिए आपको किसी कच्छी classical MD होमेपाथ के पास जाकर उनके सामने पूरा case taking देखकर ही आपको अपना इलाज start करना पड़ेगा तो बेसक आप इस combination को पहले start करके आप देख सकते हैं इसमें chances 70% है कि आपका testosterone hormone का level इसी से बढ़ जाए और यदि आपका testosterone hormone का level नहीं बढ़ रहा है इससे तो इसमें आपको चिंता करने की कोई दरकार नहीं है आप किसी कच्छी classical doctor के पास जाकर जो आपका problem solve हो जाएगा और यदि आपको यह जानना है कि हमोपती में constitutional treatment का result कैसे आता है परिणाम कैसे आता है तो इसके लिए भी आपको कहीं और जाने की दरकार नहीं है अगर आप हमारा ही वीडियो उठा उठा कर देख लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि constitutional treatment से कैसा परिणाम आता है हमारा इस चैनल को उपर बहुत सारा case वीडियो भी है case वीडियो का मतलब यह होता है कि जो patient हमारे पास problem लेकर आए है problem उस समय कैसा था और इलाज कराने के बाद constitutional treatment कराने के बाद उनका problem कैसा है यह मैं बताने का प्रयास करता हूँ ताकि लोगों की अंदर होमेपाथी को लेके जागरुकता फैल है उन वीडियो को अगर आप देखेंगे या community में जो patient का picture डालता हूँ problem का या feedback डालता हूँ patient का उसे भी अगर आप देखेंगे तो आपको भरोसा हो जाएगा कि classical होमेपाथी कितना बड़े तरीके से काम करता है तो दोस्तों यदि आपको इस वीडियो के related कोई question है आप मुझे वीडियो के comment box में जरूर कमेंट करकर पूछे मैं आपको वहाँ पर reply आपको दे दूंगा so thank you very much and have a good day